नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा छः में विषय हिंदी में चैप्टर तेरह, गुजरात दर्शन, इसके विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। बच्चों, इस पाठ के लेखक हैं डॉक्टर कोकिला बहन पारेख। इनका जन्म ईस्वी सन उन्नीस सौ चौपन में हुआ था। डॉक्टर कोकिला बहन पारेख का जन्म गुजरात के गांधीनगर ज़िले के वारसद गाँव में हुआ था। उन्होंने गुजरात विद्यापीठ से M M A M Phil एवं एवं विद्या विद्यावाचस्पति की शिक्षा प्राप्त की। वे गुजरात विद्यापीठ के हिंदी शिक्षा महाविद्यालय में वरिष्ठ प्राध्यापिका के पद पर कार्यरत हैं। उन्होंने हिंदी तथा गुजराती दोनों भाषाओं में लेखन कार्य किया है। महिला जागृति तथा हिंदी प्रचार प्रसार के क्षेत्र में क्षेत्र में भी उनका योगदान है। प्रस्तुत पाठ प्रस्तुत पाठ उनकी गुजरात यात्रा का स्मरण है। गुजरात की, गुजरात के विभिन्न ऐतिहासिक, सांस्कृतिक, धार्मिक एवं प्राकृतिक स्थानों जैसे गांधी आश्रम, अक्षरधाम, मोढेरा का सूर्य मंदिर, पावागढ़, द्वारका और गिरनार इत्यादि की विशेषताओं का वर्णन है। यह गुजरात विद्या विद्या और कला की दृष्टि से समृद्ध है। गांधी, सरदार और श्री कृष्ण की पावन भूमि है। तीन साल पहले दीपावली की छुट्टियों के, दीपावली की छुट्टियों के बाद अपने छात्रों को गुजरात के दर्शनीय स्थलों की यात्रा करवाई थी। दिनांक 16 नवंबर 2012। अपने विद्यालय के छात्रों के साथ बस में हमारी यात्रा शुरू हुई। हम सब साबरमती के तट पर बने गांधी आश्रम में पहुँचे। आश्रम स्थित हृदय कुंज को देखा। वैसे तो हृदय कुंज छोटा सा घर मात्र है, जिसमें गांधी जी रहते थे। आज़ादी के समय यहाँ रहकर गांधी जी ने अहिंसा के प्रयोग किए थे। यहाँ संग्रहालय देखा, जिसमें गांधी जी की सभा, जिसमें गांधी जी की सभी चीज़ें संभाल कर रखी हैं।
प्रदर्शनी प्रदर्शनी बहुत अच्छी है। बापू के चित्र के सामने प्रार्थना स्थल पर समूह प्रार्थना की बापू का प्रिय भजन। वैष्णव जन तो ते, तेने रे कहिए जे पीड़ पराई जाने रे। दुख पर दुखे उपकार करे तोय मन अभिमान न आणे रे। सबने भाव विभोर होकर गाया। यह भजन भक्त कवि नरसिंह मेहता ने लिखा था गांधी आश्रम के पास। अभय घाट देखा जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री स्व मोरा मोरारजी देसाई की समाधि है। हमने समाधि पर फूल चढ़ाए। यहाँ से हम गुजरात राज्य की राजधानी गांधीनगर स्थित अक्षरधाम पहुँचे। विश्व के सबसे अधिक हरियाले शहरों में गांधीनगर का विशिष्ट स्थान है। उद्यानों, वृक्षों की मोहक शोभा, सुआयोजित रास्ते, आवासों और खुली जगहों और शुद्ध पर्यावरण से गांधीनगर की शोभा बढ़ गई है। इसमें अक्षरधाम से गांधीनगर को चार चाँद चार चाँद लग गए हैं। अक्षर अक्षरधाम भारतीय संस्कृति के ज्योतिर्धर स्वामीनारायण भगवान को श्रद्धांजलि अर्पित करता चम चमत्कृतिपूर्ण चमत्कृतिपूर्ण सर्जन है। मुझे अक्षरधाम संस्कृति धाम, शिक्षा धाम और आनंद धाम लगा। इसमें भारतीय स्थापत्य, भारतीय विचारधाराएँ एवं अद्यतन तकनीकी का संगम है। वातानुकूलित ती, तीन कक्षों में प्रदर्शनी देखी। इसमें मल्टीमीडिया का अद्भुत कार्य है। मुझे तो यह परिसर परिसर मूल्य मूल्यों की पाठशाला लगा। पूरा परिसर देखने में चार घंटे लगे। सात फीट ऊँची स्वामीनारायण भगवान की मूर्ति मनमोहक लगी। अगर आपके पास समय की कमी हो तो आधे घंटे में मंदिर का भव्य परिसर देख सकते हैं। व्यसन मुक्ति के लिए कुदरती आपत्ति में तथा शिक्षा के क्षेत्र में अक्षरधाम की प्रवृत्ति प्रशंसनीय रही है।
महात्मा मंदिर देखने हम गांधीनगर सेक्टर तेरह में पहुँचे। गुजरात सरकार ने राष्ट्रपति राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की स्मृति में अठारह हज़ार छाछठ गाँवों के प्रतिनिधियों द्वारा मिट्टी मंगवाकर इसकी नींव डाली थी। यहाँ पाँच हज़ार लोग बैठ बैठ सके ऐसी सुविधा सुविधा है। इसमें एक मुख्य सभागार एवं तीन बड़े बड़े प्रदर्शन कक्ष शिल्प से सुशोभित बगीचे में गांधी जी की बड़ी प्रतिमा, चरखा ब्रिज, पवन चक्की आदि देखने योग्य है। एकता एवं विकास हेतु इसका निर्माण किया गया है। दोपहर के भोजन के बाद हम मोढेरा स्थित सूर्य मंदिर पहुँचे। मोढेरा का सूर्य मंदिर प्रसिद्ध है। ग्यारहवीं सदी में सोलंकी राजा भीमदेव के समय में बनाया गया सूर्य मंदिर एक सूर्य मंदिर गुजरात के स्थापत्यों में बहुत प्रसिद्ध है। प्राचीन भारत के शिल्प, शिल्पियों की कुशाग्र दृष्टि का उत्तम नमूना है। मंदिर पूर्व दिशा में होने से निकलते सूर्य की किरणें सीधी गर्भगृह में गर्भगृह की मूर्ति पर पड़ती है। चारों ओर दीवार पर बने हुए आले में सूर्य देव की बारह प्रकृतियाँ देखी इसी देखी। इस प्र, इस पवित्र स्थान के सामने नृत्य मंडप है। रामकुंड के रामकुंड से समग्र परिसर अनूठा दिखाई देता है। पूरे भारत में दो ही सूर्य मंदिर है, एक ओडिशा का और दूसरा मोढेरा का। ढेट टेट डेढ़ घंटा डेढ़ घंटा हमने यहाँ खुशी से बिताया। दिन भर में तीन स्थानों को देखने के बाद रात को जल्दी से आँख लग गई।
सत्रह नवंबर 2012 सुबह आठ बजे पावागढ़ की तलहटी में चंपानेर शहर में पहुँचे। चंपानेर पुराने समय पुराने समय की गुजरात की राजधानी है, राजधानी थी। वनराज चावड़ा नामक राजा ने अपने विश्वासु और बुद्धिमान मंत्री चंपा की याद में यह नगर बसाया था। यहाँ प्राचीन किला, बड़ा तालाब, हवा महल, जामा मस्जिद, केवड़ा केवड़ा मस्जिद तथा नागिन मस्जिद, सुल्तान मोहम्मद बेगड़ा के महल के अवशेष देखें। तलहटी से पावागढ़ 800 मीटर की ऊंचाई पर है। चंपानेर से पावागढ़ जाते काफ़ी ऊंचाई पर बस में मची पहुँच, बस में माची पहुँचे। यहाँ धर्मशालाएँ, दुकानें और आवास है। इसके बाद तेलिया तालाब और दूधिया तालाब देखा। माची से पावागढ़ पर काली, महाकाली माता का मंदिर 550 मीटर की ऊंचाई पर है। यहाँ से हम उड़न खटोले में बैठकर पर्वत पर पहुँचे। यहाँ से 250 सीढ़ियों की चढ़ाई के बाद महाकाली माता के मंदिर पर, मंदिर तक पहुँच कर दर्शन किया। महाकाली के साथ जुड़ी पताई रावल राजा की कहानी मैंने छात्रों को सुनाई। यहाँ नवरात्रि में गरबा होता है। पावागढ़ पर से दूर चारों ओर का दृश्य मनमोहक लगा, लग रहा था। पास में सद नशा पीर की दरगाह देखी। यह धार्मिक और ऐतिहासिक स्थल की मुलाकात बहुत अच्छी रही। दोपहर का भोजन माची में किया। पावागढ़ से द्वारका जाने के लिए निकले। सफ़र काफ़ी लंबा था, मगर हँसी खुशी से कट गया। 19 नवंबर 2012 सुबह में सुबह में द्वारकाधीश के दर्शन किए, मंगला आरती में हिस्सा लिया। द्वारका श्री कृष्ण की प्रसिद्ध नगरी है।
श्री कृष्ण मथुरा से यहाँ आए हैं, आए थे। इसे अपनी राजधानी बनाया था। द्वारका द्वारका भारत के चार धामों में से एक है। अन्य तीन धाम बद्रीनाथ, जगन्नाथपुरी और रामेश्वरम है। सपुत सप सप्त सप्तपुरियों सप्तपुरियों में काशी, मथुरा, हरिद्वार, अयोध्या, उज्जैन और कांचीपुरम के साथ साथ द्वारका को महत्वपूर्ण माना जाता है। जग गुरु जगत गुरु शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठों में से एक यहाँ है, जो हमने देखा। भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव यहाँ बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। यहाँ से नाव में बैठकर बेट द्वारका गए। ऐसा कहा जाता है कि द्वारका स्वर्ण स्वर्ण नगरी है, जो सम समंदर की समंदर की गहराई में छिपी है। समुद्र में भेंट द्वारका में श्री कृष्ण का मंदिर देखा। द्वारका पर पुस्तक, कविताएँ और अनुसंधान हुए हैं। अनुसंधान हुए हैं। द्वारका के साथ श्री कृष्ण की कथाएँ जुड़ी है। सुदामा अपने मित्र को मिलने पोरबंदर से पोरबंदर से द्वारका आए थे। ऐतिहासिक और धार्मिक नगरी देखकर बहुत बहुत ऐतिहासिक और धार्मिक नगरी देखकर हम बहुत खुश हुए। द्वारका और सिक्का में सीमेंट की फैक्ट्रियाँ हैं। बीस नवंबर दो हज़ार बारह। प्रातः पाँच बजे जूनागढ़ गिरनार पर्वत की चढ़ाई शुरू की। गिरनार की तलहटी से नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते मैं तो थक गया, थक गई। सीढ़ियाँ पक्की हैं। गिरनार पर्वत एक हज़ार एक सौ सत्रह मीटर ऊँचा है। छः सौ सात सौ सीढ़ियाँ चढ़ते, चढ़ने के बाद ऊपरकोट शिखर के जैन मंदिर देखा, देखे। इनमें गुजरात के मशहूर वणिकम वणिकमंत्री वास्तु वस्तुपाल तेजपाल ने बनाया। मंदिर शिल्प स्थापत्य कला का अद्भुत नमूना है। पास में गोमु गोमुखी गंगा का मीठे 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 पानी का कुंड देखा।
पाँच सौ सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद अंबाजी शिखर पर अंबाजी मंदिर में दर्शन किया। वहाँ से कुछ चढ़ाई के बाद गोरखनाथ शिखर पर पहुँचे। यहाँ से सीढ़ियाँ नीचे उतरती है, फिर नई चढ़ाई प्रारंभ की। अतः में अंत में सबसे सुंदर और ऊँचा दत्तात्रेय शिखर पर दत्तात्रेय शिखर पर पहुँचे। यहाँ बहुत कम जगह में गुरु दत्तात्रेय का मंदिर और बड़ा घंटा देखा। यहाँ से चारों ओर सुंदर प्रकृति दर्श दृश्य दृश्य दिखाई देता है। गिरनार के ठीक सीने पर बीच में पत्थर पत्थरवटी और से सेवा सेवादास जी के धर्म स्थान देखे। बाद में भग भगत वन और बाद में भरत वन और शेष वन है। यहाँ रामचंद्र जी, भरत जी और हनुमान शिखर पर हनुमान जी का मंदिर देखा। पहाड़ पर छाए पुराने जंगलों में शेर रहते हैं। सारण गिर सारण गिर में गुजरात राज्य की ओर से शेर देखने की व्यवस्था है। हम सबने जंगल में स्वतंत्र घूम रहे शेर को पूरे परिवार के साथ देखा। शेर परिवार को देखने का हमारा अनुभव रोमांचिक रोमांचकारी रहा। यहाँ के शेर दुनिया भर में मशहूर है। सारण गिर शेर का अभ्यारण्य है। जूनागढ़ ऐतिहासिक शहर है। यहाँ हमने अशोक के शिलालेख, ऊपर ऊपरकोट का किला, बौद्ध गुफाएँ, वावड़िया, नवघट कुआँ, नरसिंह मेहता का चौरा, दामोदर कुंड वगैरह वगैरह स्थान देखे। सौराष्ट्र की वेशभूषा और मेहमानों का आतिथ्य अच्छा लगा। गुजरात दर्शन के दौरे पर लगा कि हम यहाँ विविधता में एकता है। सभी धर्मों के देव स्थान यहाँ प्रसिद्ध हैं, जैसे पारस पार पारसियों के लिए सजाट, जैनों का पालीताना, कृष्ण भक्तों का द्वारका, शिव भक्तों का सोमनाथ और इस्लाम का भड़ियाद। गुजरात देखने के बाद मुझे यह पंक्ति याद आ रही है।
એક જ ડાળના પંખી અમે સૌ એક જ ડાળના પંખી, લડતા વળતા લડતા વળતા કદી જુડા કદી જુદા ન થઈએ તો રહેતા નિરંતર સંપી. એક જ ડાળના પંખી અમે સૌ એક જ ડાળના પંખી। यहाँ पे बच्चों ये पाठ पूरा होता है। आगे हम देखते हैं शब्दार्थ टिप्पणी है। संस्मरण, स्मृति, याद, सुप्रसिद्ध, मशहूर, विख्यात, पावन, पवित्र, दर्शनीय, दर्शन करने योग्य, प्रेरणास्व, प्रेरणा देने वाला, चमत्कृतिपूर्ण, चमत्कार, ज्योतिधर, तेजस्वी, मनमोहक, मन को मोहित करने वाला, गर्भगृह, मंदिर का वह हिस्सा जहाँ मूर्ति स्थापित होती है, आभा, प्रकाश, चमक, सौंदर्य, उड़न खटोला, लोहे की रस्सी पर एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने वाला साधन, रोपवे। अभ्यारण्य, सरकार द्वारा आरक्षित ऐसा क्षेत्र जहाँ पशु पक्षी प्राणी निर्भय होकर निवास कर रहे हैं। शिल्प शिलालेख, पत्थर पर अंकित लेख, सप्तपुरी, यात्रा के साथ पवित्र शहर, पीड़, पीड़ा, दर्द, पराई, अन्य, दूसरे, अभिमान, घमंड, समाधि, चिंता पर चित, चिता पर बनाया गया स्मारक, विश्वासु, विश्वासपात्र, अनुभव, अनुसंधान, खोज, संशोधन, डालना, टालना, गुज, डाली के डाली के शाखा के। यहाँ पे बच्चों मुहावरे हैं। आँख आँख लगना, नींद आना, गदगद होना, आनंदित होना। यहाँ पे बच्चों मुहावरे पूरे होते हैं। अब हम अभ्यास के प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दीजिए। पहला प्रश्न है बच्चों, हृदय कुंज कहाँ है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, हृदय कुंज अहमदाबाद के गांधी न, गांधी आश्रम में है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, अभ्यारण्य घाट किसकी समाधि का नाम है? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, अभ्यारण्य घाट पूर्व प्रधानमंत्री स्व मोरारजी देसाई की समाधि का नाम है। तीसरा प्रश्न है बच्चों, अक्षरधाम कहाँ स्थित है? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, अक्षरधाम गुजरात के, गुजरात की राजधानी गांधीनगर में स्थित है। चौथा प्रश्न है बच्चों, पूरे भारत में कितने सूर्य मंदिर है, कहाँ कहाँ? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, पूरे भारत में दो सूर्य मंदिर है, एक उड़ीसा का और दूसरा मोढेरा का। पांचवा प्रश्न है बच्चों, चंपानेर शहर किसने बसाया था? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, चंपानहर, चंपानेर शहर वनराज चावड़ा नामक राजा ने बसाया था। आगे हम देखते हैं बच्चों, छठा प्रश्न है बच्चों, पावागढ़ पर किस देवी देवता का मंदिर है? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, पावागढ़ पर काली माता का मंदिर है। सातवां प्रश्न है बच्चों, गिरनार में किन धर्मों के धर्म स्थल है? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, गिरनार में पत्थर पत्थरवटी और सेवा सेवादास जी के धर्म स्थल है। आठवां प्रश्न है बच्चों, सारणगिर किसका अभ्यारण्य है? तो सारणगिर में शेर का अभ्यारण्य है। नौवां प्रश्न है बच्चों, महात्मा गांधी के निर्माण का उद्देश्य क्या है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, महात्मा गांधी मंदिर के निर्माण का उद्देश्य एकता एवं विकास का निर्माण है। यहाँ पे बच्चों अभ्यास के प्रश्न पूरे होते हैं। अब हम स्वाध्याय के प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के संक्षेप संक्षेप में उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है बच्चों, अक्षरधाम में क्या क्या देखने योग्य है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, अक्षरधाम में भारतीय स्थापत्य, भारतीय विचारधाराएं एवं अद्यतन तकनीकी का संग्रह, प्रदर्शनी, मल्टीमीडिया का उद्भुत कार्य, सात फीट ऊंची स्वामीनारायण स्वामीनारायण भगवान की मूर्ति, मंदिर का भव्य परिसर देखने योग्य है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, मोढेरा किस लिए मशहूर है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, मोढेरा का सूर्य मंदिर प्रसिद्ध है। ग्यारहवीं सदी में सोलंकी राजा भीमदेव के समय बनाया गया सूर्य मंदिर गुजरात के स्थापत्यों के लिए मशहूर है। तीसरा प्रश्न है बच्चों, हिंदुओं के चार पवित्र धामों के नाम लिखिए। इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, हिंदुओं के चार पवित्र धाम, पहला है बद्रीनाथ, दूसरा द्वारका, तीसरा जगन्नाथपुरी, चौथा रामेश्वरम है। चौथा प्रश्न है बच्चों, सप्तपुरी में किन नगरों की गणना की जाती है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, सप्तपुरी में काशी, मथुरा, हरिद्वार, अयोध्या, उज्जैन, कांचीपुरम और द्वारा द्वारिका की गणना की जाती है। पांचवा प्रश्न है बच्चों, महात्मा महात्मा मंदिर में कौन कौन से दर्शनीय स्थान हैं? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, महात्मा मंदिर में मुख्य सभागार एवं तीन बड़े बड़े दर्श प्रदर्शन कक्ष शिल्प से सुशोभित बगीचे में गांधी जी की बड़ी प्रतिमा, चरखा ब्रिज, पवन चक्की आदि दर्शनीय स्थान है। छठा प्रश्न है बच्चों, प्राचीन द्वारका नगरी के बारे में क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, प्राचीन द्वारका नगरी के बारे में कहा जाता है कि द्वारका स्वर्ण नगरी थी जो समंदर की गहराई में छिप छिपी है। सातवां प्रश्न है बच्चों, सातवां प्रश्न है बच्चों, गिरनार के ऊपर कोट शिखर की क्या विशेषता है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, गिरनार के ऊपर कोट शिखर पर जैन मंदिर है। इस इनमें गुजरात मशहूर वणिक मंत्री वास्तुपाल तेजपाल ने बनाया मंदिर शिल्प स्थापत्य कला का अद्भुत नमूना है। आगे प्रश्न दूसरा है, प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। दूसरा प्रश्न है बच्चों, प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। इसमें पहला प्रश्न है बच्चों, अक्षरधाम की प्रदर्शनी में किसका कार्य अद्भुत है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, अक्षरधाम की प्रदर्शनी में मल्टीमीडिया का कार्य अद्भुत है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राजा ने बनाया था? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, मोढेरा का सूर्य मंदिर सोलंकी राजा भीमदेव ने बनाया था। तीसरा प्रश्न है बच्चों, पावागढ़ में नवरात्रि में स्त्रियां क्या करती हैं? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, पावागढ़ में नवरात्रि में स्त्रियां गरबा करती हैं।
चौथा प्रश्न है बच्चों, गुजरात में शेर कहाँ देखने को मिलते हैं? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, गुजरात में शेर सारणगीर में देखने को मिलते हैं। पांचवा प्रश्न है बच्चों, चंपानेर शहर का नाम किसके नाम पर रखा गया? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, चंपानेर शहर का नाम वन राजा चावड़ा के विश्वासु और बुद्धिमानी मंत्री चंपा के नाम पर रखा गया। छठा प्रश्न है बच्चों, महात्मा मंदिर किसकी स्मृति से बनाया गया है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, महात्मा मंदिर राष्ट्रपति महात्मा गांधी की स्मृति से, स्मृति में बनाया गया। आगे देखते हैं बच्चों, प्रश्न नंबर तीन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है, हृदय कुंज को प्रेरणा सो प्रेरणा स्रोत क्यों कहा गया है? इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, हृदय कुंज में रहकर गांधी जी ने अहिंसा के अनेक प्रयोग किए हैं, इसलिए हृदय कुंज प्रेरणा का स्रोत कहा गया है। दूसरा प्रश्न है बच्चों, गांधी आश्रम को बापू की कर्म भूमि क्यों कहते हैं? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, गांधी आश्रम में गांधी जी रहते थे। आज़ादी के समय यहाँ रहकर गांधी जी ने अहिंसा के प्रयोग किए थे, आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी, अर्थात अपना कर्म अपना कर्म किया था, इसलिए गांधी जी गांधी आश्रम को बापू की कर्म भूमि कहते हैं। तीसरा प्रश्न है बच्चों, सूर्य मंदिर की विशेषताएँ बताएँ। तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, मोढेरा का सूर्य मंदिर ग्यारहवीं सदी में सोलंकी राजा भीमदेव ने बनाया था। यह गुजरात के स्थापत्यों में बहुत प्रसिद्ध है। प्राचीन भारत में शिल्पियों की कुशाग्र बुद्धि बुद्धि का उत्तम नमूना है। मंदिर पूर्व दिशा में होने से उगते हुए सूरज की किरणें सीधी गर्भगृह की मूर्ति पर पड़ती है। चारों ओर दीवार पर बने हुए आले में सूर्य देव की बारह प्रकृतियाँ देखी देखी। इस प्र, इस पवित्र स्थान के सामने नित्य मंडप है। रामकुंड से समग्र परिसर अनूठा दिखाई देता है। चौथा प्रश्न है बच्चों, पावागढ़ एवं काली काली पावागढ़ एवं महाकाली के स्थान पावागढ़ एवं महाकाली के साथ किसकी कथा जुड़ी है? तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, पावागढ़ एवं महाकाली के साथ पत, पताई रावल राजा की कहानी जुड़ी है। पांचवा प्रश्न है बच्चों, द्वारका एवं भेंट द्वारका के बारे में बताएँ। तो इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, द्वारका श्री कृष्ण की प्रसिद्ध नगरी है। श्री कृष्ण मथुरा से यहाँ आए थे, इसे अपनी राजधानी बनाया था। द्वारका चार धामों में से एक धाम है, सप्तपुरियों में से एक पुरी है। भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव यहाँ बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। भेंट द्वारका समुद्र के बीच स्थित है। नाव में बैठकर वह नाव में बैठकर भेंट द्वारका में पहुँचे थे। ऐसा कहा जाता है कि द्वारका स्वर्ण नगरी थी जो समंदर की गहराई में छिपी है। श्री कृष्ण का मंदिर है। पोरबंदर से सुदामा यहीं आए थे। छठा प्रश्न है बच्चों, जूनागढ़ के दर्शनीय स्थानों के नाम बताइए। इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, जूनागढ़ के दर्शनीय स्थानों में अशोक के शिलालेख, ऊपरकोट का किला, बौद्ध गुफाएँ, वावड़िया, नवघट कुआँ, नरसिंह मेहता का चौरा, दामोदर कुंड आदि है। चौथा प्रश्न है बच्चों, सही कथन के सामने सही एवं गलत कथन के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। पहला है, वैष्णव जन गांधी जी की लिखित भजन है, तो गलत आएगा। दूसरा है, गांधीनगर गुजरात की राजधानी है, यहाँ सही आएगा बच्चों। तीसरा है, अक्षरधाम मूल्यों की पाठशाला है, तो यहाँ पर भी सही आएगा। चौथा है बच्चों, चंपानेर पावागढ़ की तलहटी में स्थित है, तो ये भी सही आएगा बच्चों। पांचवा है बच्चों, गिरनार भावनगर जिले में स्थित है, तो यहाँ पे गलत आएगा। छठा प्रश्न है, निम्नलिखित पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए। पहला है, मुझे तो यह परिसर मूल्यों की पाठशाला लगा। इस प्रश्न का आंसर है बच्चों, अक्षरधाम संस्कृति धाम, शिक्षा धाम और आनंद धाम है। इसमें भारतीय स्थापत्य, भारतीय विचारधाराएँ एवं अद्यतन तकनीकी का संग्रह है। वातानुकूलित तीन कक्षाओं में प्रदर्शनी दिखती है, दिखाई जाती है। इसमें मल्टीमीडिया का अद्भुत कार्य है। व्यसन मुक्ति के लिए कुदरती आपत्ति तथा शिक्षा के क्षेत्र में अक्षरधाम की प्रवृत्ति प्रशंसनीय है। सचमुच मुझे अक्षरधाम का परिसर मूल्य की पाठशाला लगा। दूसरा है बच्चों, गुजरात में स्थित जूनागढ़ विविधता में एकता का उत्कृष्ट नमूना है। इस प्रश्न का आंसर है बच्चों गुजरात जूनागढ़ ऐतिहासिक शहर है। यहाँ हमने अशोक के शिलालेख, ऊपर कोट का किला, बौद्ध गुफाएँ, वावड़िया, नवघट कुआँ, नरसिंह मेहता का चौरा, दामोदर कुआँ, दामोदर कुंड वगैरह स्थान देखे। गुजरात में सभी धर्मों के देव स्थान यहाँ प्रसिद्ध हैं। जैसे पार पारसियों के लिए सजाड़ संजाड़, जैनों का पालीताना, कृष्ण भक्तों का द्वारका, शिव भक्तों का सोमनाथ और इस्लाम का भड़िया। इसलिए हम गुजरात में विविधता में एकता है। छठा प्रश्न है बच्चों, प्रत्येक शब्द समूह के लिए एक एक शब्द लिखिए। पहला है सात सात पुरियों का समूह तो सप्तपुरी। दूसरा है पत्थरों पर अंकित लेख अंकित लेख शिला लेख। तीसरा है बच्चों, मन को मोहित करने वाला तो मनमोहर, मनमोहन। चौथा है बच्चों, मंदिर के अंदर का मूर्ति वाला भाग तो गर्भगृह। पांचवा है बच्चों, दर्शन करने योग्य स्थान तो दर्शनीय। छठा है बच्चों, दर्शन करने योग्य स्थान तो दर्शनीय। छठा है बच्चों, शिकार के लिए प्रतिबंधित वन क्षेत्र तो संध्या वंदन। सॉरी बच्चों सातवां है बच्चों, शिकार के लिए प्रतिबंधित वन क्षेत्र तो अभ्यारण्य। और सातवां है बच्चों, शाम को होने वाली प्रार्थना तो संध्या वंदन। आगे हम देखते हैं बच्चों, सातवां है सही जोड़े मिलाइए तो अ और ब में अपने को जोड़ी मिलानी है बच्चों। पहला है पाली ताड़ा, पाली ताड़ा का आएगा चौथा बच्चों जैनों का तीर्थ स्थान। दूसरा है बच्चों मथुरा, तो मथुरा का आएगा बच्चों यहाँ पे पहले में जोड़ेंगे अपने कृष्ण की जन्मभूमि। तीसरा है अक्षरधाम, अक्षरधाम में बच्चों आएगा स्वामीनारायण मंदिर। चौथा है बच्चों गिरनार, गिरनार का आएगा।
गुजरात का सबसे ऊंचा पर्वत। चौथा है बच्चों गिरनार। गिरनार में आएगा गुजरात का सबसे ऊंचा पर्वत। पावागढ़ है, पांचवा है पावागढ़। पावागढ़ का आएगा महाकाली महाकाली मंदिर। आठवां प्रश्न हम देखेंगे बच्चों, सूचना के अनुसार उत्तर लिखिए। अ, लिंग परिवर्तन कीजिए। कवि तो कवित्री, लेखक तो लेखिका, सिंह का सिंहनी, माता का पिता, राजा का रानी। आगे हम देखते हैं बच्चों, ब है बच्चों, विलोम शब्द लिखिए। यहाँ पे विलोम शब्द है बच्चों, रात का दिन और गर्मी का गर्मी का आएगा ठंडी, अच्छा का आएगा बुरा, एकता का आएगा विविधता, मीठा का आएगा कड़वा। क है बच्चों, वर्तनी सुधार कर लिखिए। तो यहाँ पर वर्तनी सुधारना है बच्चों, श्रद्धांजलि। तो श्रद्धांजलि में ली की मात्रा बड़ी है तो अपने को छोटी ली की मात्रा लगानी है, तो श्रद्धांजलि। चमकृति तो चमकृति और गर्भ गृह तो गर्भगृह और कृष्ण तो कृष्ण। कृष्ण की मात्रा अपने जानते हैं ना बच्चों, ऐसे लगानी है। सब शब्द, इसमें शब्द की वर्तनी सुधारनी है बच्चों। यहाँ पे है बच्चों, शब्दकोशीय क्रम में लिखिए, तो आप लोग को शब्दकोशीय क्रम में लिखना है। ई है भाववाचक संज्ञा बनाइए, तो भाववाचक संज्ञा है पवित्र तो पवित्रता, सुंदर का सुंदरता, मीठा का मीठापन, चढ़ना का चढ़ाई। यहाँ पे बच्चों ये अभ्यास स्वाध्याय अपने ने देखा। ये अभ्यास और स्वाध्याय आप लोग को अपनी नोटबुक में लिखना है और ये पाठ पढ़ना भी है।